दोस्तों इस वक्त सोसल मीडिया पर जमकर ट्रोल होने वाले रियान पराग ने बयान देकर उड़ाया होस्त जी हैं दोस्तों आपको बता दे राजस्थान और गुजरात के बीच खेले गए मुकावले में राजस्थान रॉयल्स के ओल राउंडर रियान पराग से सबको बेहद उमीदे थी राजस्थान भी इस खिलाडी को काफी बैक करती है लेकिन जब मुश्किल वक्त आया तब उस वक्त रियान पराग कुछ खास नहीं कर पाए और आउट होकर पविलियन लोड गए नतीजा ये रहा कि राजस्थान की पूरी टीम महज 118 रनों पर ही ओल आउट हो गई रियान पराग की खराब बल्लेबाजी पर बुने सोसल मीडिया पर जम कर ट्रोल किया जाने लगा जिसका जबाब देते हुए रियान पराग ने कहा मुझे फर्ट नहीं पड़ता की कौन मेरे बारे में क्या कह रहा है मुझे अपने परदर्सन पर बस फोकस करना है मैं कम बैक करूंगा तो दोस्तों आपको क्या लगता है राजस्थान रोयल्स को रियान पराग को मौका देना चाहिए या नहीं हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और सब्सक्राइब कर लिजे हमारी यूटूब चैनल को धन्यवाद